रूहिनिया चार और रूरी में जम कर ररार पैदा होदा हुआ नजर आ रहा है पर्चा भरने को लेकर लगतार एक दूसरे पर आरोप लगाते हुए नजर आ रहे हैं बीजेपी और आरजेडी एक मौका नहीं छोड़ रहे हैं एक दूसरे की गलतियां गिनानों को लेकर नमश्कार मैं श्वेत और आप देख रहे हैं न्यूस फानेशन लालोप शाद यादब की दूसरे नमबर के बेटी रोहनी आच्यार जो है वो सार लोग सभा सीट से चुनाब लड़ रही है रोहनी आच्यार एलगातार चुनाब प्रचार कर रही है नामांकन भी दाखिल कर चुकी है लेकिन नामांकन दाखिल करने के बाद रोहिनी आच्यार और राजी प्रताप रूडी जो की BJP के प्रत्याशी के तौर पर वहाँ से खड़े हुए हैं उनके बीज जो है वो रराड परती हुई नजर आ रही है आपको बतादे चलें कि रोहिनी आच्यार जो हैं और राजी प्रताप रूडी इन दिनों आमने सामने हैं सारन संसद्य शेत्र में दाखिल नामांकन पत्र में शनिवार को हुई जाश के दोरान गहमा गहमी रही निर्वाचन पत्र दिकारी और डीम शम्मू सरन पांडे के समक्ष भाश्पा प्रत्याशी राजी प्रताप रूडी और राजट के प्रत्याशी रोहिनी आच्यार की ओर से एक दूश्रे के नामांकन पत्र को गलत तथ्यों का दावा करते हुए आपत्ती जटाए गई M.D. संजय ने भाजपा की ओर से लिखी शिकायत में कहा है कि रोहिनी आचारे का पता गलत है जो विवरन दिया गया है वो रिकॉर्ड में गलत है रोहिनी की आई शपत के दिन गई विवरन की अनुसार किसी साल चार हजार तो किसी साल डेर लाक और किसी साल अढ़ाई लाक है उनके पास नगत 20 लाक और पती के पास 10 लाक है चलसंपती तीन करोड की है इसका कोई शोत्र नहीं बताया गया मुंबई में 25 करोड में फ्लैट का जिक्र किया गया आयकर विवरा ने जब दो लाख और तीन लाख सलाना आये तो इतना महंगा फ्लैट कहां से आया नावंकन के इस समय दिये गए शपत पत्र के तत्यों को चुपाने कारोप लगाया गया पुरविधायक भोलायादम ने लिखित रूप से शिकायत की और कहा राजी पताप रोडी के पीता के नाम में मतदान सूची और शपत पत्र में गलती है फॉर्मेट 26 कॉलम में 11, 12, 15 को खाली छोड़ा है आयोग का सपस्ट रिदेश्वे की सभी कॉलम को भरा जाए जबकि खाली छोड़ दिया गया है फॉर्मेट में टेंपरिंग का रोब लगाया गया है कई जगों पर शपत पत्र में स्वेम लिखा हुआ है जबकि पूरा नाम लिखना जरूरी है इसके लावा पत्नी का नाम भी छूटा है शपत पत्र में शुने की जगा एन लिखा हुआ है जबकि लागू नहीं है कि शुने का जिकर करे और भोला यादब में निर्वाच इन पत्र दिकारी की शतपती कौपी भी मांगी है तो आप देख सकते हैं कि राजी प्रताप और रूडी और रोहिनी आच्वार के शपत ग्रहन को लेकर जो है नामंकन दाखिल करने को लेकर जो डिटेल्स भरे गए हैं उसको लेकर लगातार जो है वो खबर निकल कर सामने आ रही है एक तरफ जहां रोहिनी आच्वार ने जो अपने संपती को दिखाया है उस संपती पर सवाल उठाये जा रहे हैं कि अगर इतनी इंकम नहीं है तो फिर इस तरह की संपती कहां से बनी है अब देखना होगा कि अब इसको लेकर आने वाले दिनों में रोहिनी आच्वार राजी परताब रूड़ी की मुश्किले बढ़ती है वे कम होती है फिलहाल के लिए सब्डिट में इतना ही